हो सकता है कोई वेक्ती कुछ समय के लिए सफल नजर आए, लेकिन धोखे से हासिल धन अक्सर पंख लगा कर उड़ जाता है। इसके अलावा जब हम किसी दूसरे को लूटते हैं, तो हम खुद को लूटते हैं। मानसिक सांती की बीना कोई सफलता नहीं होती। किसी वेक्ती की दूलत का क्या फाइदा अगर वा रात को सो नहीं सकता है। सफल वेक्ती अपने काम से प्रेम करता है और खुद को पूरी तरह व्यक्त करता है। सफलता सिर्फ दौलत इकटा करना नहीं है सफल व्यक्ति वह है जिसने अच्छी तरह से साइकोलोजी और स्प्रिच्वालिटी की समझ हासिल कर ली है जब आप खुद को पूरी तरह अभिव्यक्त कर रहे हैं और अपनी टैलेंट से दूसरों को लाभ पहुचा रहे हैं तो आप समझ जाएं कि आप सच्छी सफलता के रास्ते पर हैं अभी मैं आपको सफल होने के लिए तीन महत्वपूर्ण कदम बताऊंगा जिनें आप फॉलो करके सफल हो सकते हो पहला महत्वपूर्ण कदम उस काम का पता लगाना और करना जिससे आप प्यार करते हैं जब तक आप अपने काम से प्यार नहीं करते तब तक हो सकता है आप उसमें खुद को सफल नहीं मानेंगे दूसरा कदम, किसी काम में महारत हासिल करना और उसमें अच्छा बनने की इच्छा रखना और तीसरा कदम, आपको यह सुनिश्चित करना चाहिए कि आप जो करना चाहते हैं वह सिर्फ आपको ही सफल ना बनाए आपकी इच्छा मतलबी नहीं होनी चाहिए इसमें मानावतों को लाब होना चाहिए दूसरे सब्दों में आपका उद्देश ये दुनिया की सेवा करना या लाब पहुंचाना होना चाहिए आपको ये जानकारी कैसी लगी? कमेंट में बताना ना भूले मैं हूँ रितेश टोपो थैंक यू